दिल्ली-एनसीआर में ठंड ने अपनी रफ्तार पकड़ ली है और अगर बात करें सुबह और शाम के वक्त खासकर सर्दी ज़्यादा पड़ती है और तापमान में भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है। अगर विजिबिलिटी की बात करें तो क्या कुछ तस्वीरें हैं आज की, क्योंकि बीते रोज़ हमने देखा काफ़ी कम विजिबिलिटी दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में सुबह के समय देखी जा रही थी। आज की क्या तस्वीर है, कितनी है विजिबिलिटी, ये हम तस्वीरें आपको दिखाएंगे अक्षरधाम मंदिर की। साफ तौर से आप देख पाएंगे आज भी अक्षरधाम मंदिर पूरी तरह से fog की चादर में लिपटा हुआ नजर आएगा। इसके अलावा अगर मौसम विभाग की माने तो दिल्ली का जो मानक केंद्र है सफदरजंग और पालम, इन दोनों इलाकों में जो विजिबिलिटी है वो जहां सफदरजंग की बात करें तो 50 मीटर है, वहीं, अ, पालम की विजिबिलिटी जो है वो 25 मीटर तक है, जो सुबह साढ़े पाँच बजे जो, अ, आंकड़ा आया है। और तो जहां सर्दी के साथ साथ घना कोहरा लोगों की परेशानी बढ़ा रहा है। अगर एन एच ट्वेंटी फोर हाईवे की बात करें तो जहां बीते रोज जो गाड़ियां हैं वो, अ, बहुत ही धीमी रफ्तार से इस एन एच ट्वेंटी फोर हाईवे पर चल रही थी, लेकिन आज बीते रोज के मुकाबले काफ़ी, अ, कुछ बेहतर स्थिति में जो आज की तस्वीर है वो साफ तौर से नजर आएगी। हालांकि अगर मौसम विभाग की माने तो मौसम विभाग ने आज के लिए, अ, dense fog का जो अलर्ट है, रेड अलर्ट, वो जारी किया था। इसके अलावा और ये भी अनुमान जताया गया है मौसम विभाग की ओर से कि आज पूरे दिन, अ, जो हल्का हल्का कोहरा है वो पूरे दिन आसमानों में रह सकता है और जिसका साफ तौर से असर विजिबिलिटी पर भी देखा जाएगा। लोगों को, अ, ट्रैफिक जाम्स के अलावा तमाम तरह की जो समस्याएं हैं वो उसका सामना भी करना पड़ सकता है। अगर तापमान की बात करें तो मौसम विभाग की माने तो आज का अधिकतम तापमान 21 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। इसके अलावा अगर जो सबसे बड़ी परेशानी वाली बात दिल्ली-एनसीआर के लोगों के लिए बनी है वो है दिल्ली का एक्यूआई, जो अभी भी लगातार, अ, बेहद खराब से लेके गंभीर स्थिति में बना हुआ है। अगर आंकड़ों की बात करें तो सीपीसीबी के मुताबिक हम आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाना चाहेंगे कि जो दिल्ली का एक्यूआई है वो 381 और दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में जो एक्यूआई है वो साफ तौर से ये आप देख पाएंगे मेरी स्क्रीन पर। दिल्ली का जो एक्यूआई फिलहाल वह बना है वो 381 पर है, यानी कि दिल्ली की हवा बेहद गंभीर स्थिति में अभी भी बनी हुई है। और अलग-अलग इलाकों की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे जो ये रेड, अ, डेंजर के निशान है वो साफ तौर से यहाँ पर आपको नजर आएंगे। कई इलाकों में जो एक्यूआई है वो 400 के पार बना हुआ है, कई इलाकों में जो एक्यूआई है उसकी तस्वीर आपको 350 के पार ही आपको साफ तौर से नजर आएगी, 400 के पार आप देख पाएंगे कई इलाकों में। तो इस तरह से जो एक्यूआई है वो लगातार, अ, बेहद गंभीर स्थिति में जहां बना हुआ है, वहीं अब एक बार ठंड ने जब फिर से रफ्तार पकड़ी है तो जाहिर से तौर से, अ, जहां एक और ठंड और शीतलहर लोगों के लिए परेशानी का सबब बन रही है, वहीं दूसरी ओर जिस तरह से एक्यूआई बेहद गंभीर स्थिति में बना हुआ है वो लोगों की समस्याओं को काफी ज्यादा बढ़ा रहा है।
कैमरा पर्सन अनिल कुमार के साथ दिव्यांकर तिवारी, ABP NEWS, दिल्ली।